नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Competition Community में। मैं हूं आनंद कुमार और आज के इस लेक्चर में हम पिछले हफ्ते आपने जितने भी current affairs को पढ़ा है उसे रिवाइज करेंगे। यानी कि चाहे आप निखत मैम से पढ़े हो, पोखरा सर से पढ़े हो या हेमंत सर से पढ़े हो या फिर आकाश सर से पढ़े हो, जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे इस हफ्ते के उन सभी को आज के इस लेक्चर में फटाफट हम रिवाइज करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप Competition Community से जुड़ना चाहते हैं, एक बेहतरीन टीम के साथ, बेहतरीन कंटेंट के साथ, बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ अगर आप अपनी प्रिपरेशन को एक सही मार्गदर्शन में आगे बढ़ाना चाहते हैं तो Competition Community के मोबाइल एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड कीजिएगा इस क्यूआर कोड को स्कैन करके, या फिर गूगल प्ले स्टोर पे डायरेक्ट Competition Community सर्च करें और वहां से इस मोबाइल एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड करें। यहां पर आपके लिए बहुत सारे स्टडी मटेरियल्स, बहुत सारे कंटेंट और बहुत सारे वीडियो लेक्चर्स अवेलेबल कराए गए। वीडियो पसंद आने पर लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर करें। चलिए फटाफट रिवीजन करेंगे। तो आज का जो हमारा सबसे पहला टॉपिक है वर्ल्ड हेरिटेज डे। पूछा जाता है कि प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है, तो आंसर होगा 18 अप्रैल को। प्रत्येक वर्ष क्या मनाया जाता है? वर्ल्ड हेरिटेज साइट डे मनाया जाता है। किसके द्वारा इसे मनाया जाता है? तो यूनेस्को द्वारा जो है प्रत्येक वर्ष 18 अप्रैल को वर्ल्ड हेरिटेज डे के रूप में मनाया जाता है। अब 2022 का थीम क्या है ये याद रखने की जरूरत है, क्योंकि यहां से प्रश्न पूछा जा सकता है। तो धरोहर और पर्यावरण यानी कि हेरिटेज एंड क्लाइमेट इसका इस वर्ष का थीम है, तो ये आपको पता होना चाहिए। सबसे पहला अगर पूछा जाए वर्ल्ड हेरिटेज डे कब मनाया गया था, तो International Council on Monument and Sites द्वारा 1982 में पहला वर्ल्ड हेरिटेज डे के रूप में मनाया गया था। लेकिन 1983 में इसे डे को यूनेस्को द्वारा अडॉप्ट किया गया। तब से प्रत्येक वर्ष जो है 1983 में वर्ल्ड हेरिटेज डे के रूप में उस वर्ष से यूनेस्को द्वारा मनाया जा रहा है। अगर हम भारत में धरोहर स्थलों की बात करें जिसे कि यूनेस्को द्वारा अपने लिस्ट में शामिल किया गया है, तो वैसे 40 ऐसे धरोहर हैं जिसे कि यूनेस्को द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया गया है। अब 2021 में कितने वर्ल्ड हेरिटेज नए शामिल किए गए थे? दो। तो दो जो लेटेस्ट है उसका नाम आपको पता होना चाहिए। जैसे गुजरात का हड़प्पा कालीन शहर है धोलावीरा, इसे चौवालीस, चालीसवें वर्ल्ड हेरिटेज साइट के लिस्ट में शामिल किया गया है। इसके अलावा रामप्पा मंदिर जो कि तेलंगाना में स्थित है, इसे उनचालीसवें वर्ल्ड हेरिटेज साइट के रूप में 2021 में ही दर्जा दिया गया। तो इस तरह से भारत में कितने 40 वर्ल्ड हेरिटेज साइट है जो कि यूनेस्को के द्वारा जिन्हें की मान्यता प्राप्त है। अगर हम बात करें यूनेस्को की, तो यूनेस्को का फुल फॉर्म क्या होता है? United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. इसके अलावा अब बात करें कि इसकी स्थापना कब हुई, तो 1945 में हुआ। इसका हेडक्वार्टर पूछा जाता है तो क्या होगा इसका हेडक्वार्टर? पेरिस में इसका हेडक्वार्टर है। अगर इसका टाइप पूछा जाता है कि ये यूनाइटेड नेशन के किस टाइप का एजेंसी है, तो यूनाइटेड नेशन का ये स्पेशलाइज्ड एजेंसी है। तो इस तरह से आपको यूनेस्को के बारे में भी पता होना चाहिए। अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट, विश्व पृथ्वी दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 22 अप्रैल को जो है वो विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट है, हर साल किसी न किसी एग्जाम में अर्थ डे, चाहे पर्यावरण डे, चाहे जैव विविधता डे या जल वाटर डे, यहां से एक न एक इंपॉर्टेंट डे से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा ही जाता है। तो इसीलिए इस वर्ष भी 22 अप्रैल को जो है क्या मनाया गया? विश्व पृथ्वी दिवस के रूप में मनाया गया। इंपॉर्टेंट ये हो जाता है इसका थीम। तो इसका थीम क्या है? हमारे ग्रह में इन्वेस्ट करें, ये इस वर्ष का जो है वो थीम है। याद रखिएगा, हमारे ग्रह में निवेश करें, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, याद रखिएगा इस वर्ष का थीम। अब विश्व पृथ्वी दिवस की बात हो गई। अगर हम विश्व पृथ्वी दिवस की बात करें तो सबसे पहला विश्व पृथ्वी दिवस जो है 1970 में मनाया गया, लेकिन यूनाइटेड नेशन के द्वारा 2009 में इसे अडॉप्ट किया गया और संयुक्त राष्ट्र के तहत ये जो है 2009 से प्रत्येक वर्ष 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। अब इससे रिलेट इसके आसपास कुछ और इंपॉर्टेंट डेज याद आप लोग रखिएगा, जैसे 22 हम अप्रैल की बात करें, लेकिन अगर हम 22 मार्च की बात करें तो 22 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? विश्व जल दिवस के रूप में 22 मार्च को मनाया जाता है। क्लियर? अब 22 अप्रैल विश्व पृथ्वी दिवस, लेकिन 22 मई भी याद रखिएगा, 22 मई को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो अंतरराष्ट्रीय यहां पर जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। कब? आपका 22 मई को। एक और इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, जैसे विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो 5 जून को जो है विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह भी इंपॉर्टेंट डे है, यहां से जितने भी सारे इंपॉर्टेंट डेज हैं आसपास उसे याद रखिएगा, खासकर बहुत इंपॉर्टेंट। अब प्रोजेक्ट 75 के तहत जो स्कॉर्पियन श्रेणी सबमरीन यानी कि पनडुब्बियों का निर्माण किया जा रहा था, तो स्कॉर्पियन श्रेणी का छठवां पनडुब्बी यानी कि आखिरी पनडुब्बी इस प्रोजेक्ट का, जिसका नाम क्या है, वासगीर, उसे कमीशन कर दिया गया है। तो यहां पे आपको दो चीजें जानने के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। सबसे पहला, प्रोजेक्ट 75 है क्या? तो प्रोजेक्ट 75 एक योजना के तहत में शुरू किया गया। इस योजना की शुरुआत यानी कि इसकी नींव रखी गई 1999 में। यह एक 30 वर्षीय आप प्रोजेक्ट कह सकते हो, यानी कि 30 वर्षों में भारत इस प्रोजेक्ट के तहत 24 पनडुब्बियों का निर्माण करने वाला था, लेकिन कई कारणों से यह लेट भी हुआ और आधिकारिक रूप से इसकी शुरुआत 2007 में हुआ और इसका अनुमानित जो बजट है वो तिरालीस हजार करोड़ रुपए का है। अब इसके तहत 24 पनडुब्बियों का निर्माण किया जाना था, यानी कि 24। अब स्कॉर्पियन श्रेणी इसी का एक हिस्सा है, किसका? प्रोजेक्ट 75 का। तो इस स्कॉर्पियन श्रेणी को फ्रांस की मदद से भारत 6 पनडुब्बियों का निर्माण कर रहा था और इस स्कॉर्पियन श्रेणी का जो निर्माण पनडुब्बियों का करना है वो कौन कर रहा है? Mazagon Dock Shipyard Ship Builders Limited, जो कि मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। ये बात याद हो रही हो गया। अब यहां पर फ्रांस की मदद से जो है वो सपोर्ट किया जा रहा है टेक्निकल। तो फ्रांस का जो टेक्निकल सपोर्ट है वो कौन सी कंपनी दे रहा है इसके बारे में भी आप याद रखिएगा। फ्रांस की कंपनी है नेवल ग्रुप, ये भारत को जो है स्कॉर्पियन श्रेणी को टेक्निकल सपोर्ट दे रहा है। अब छठवां वासगिर और पांचवा कौन सा पनडुब्बी था? वागिर, उसका भी कमीशन किया जा चुका है। पहला कौन सा था? कलवरी, इस बात को भी आप याद रखिएगा। अगला पॉइंट है छत्तीसगढ़ Current affairs से रिलेटेड। हाल ही में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल द्वारा यहां पर चार नए अनुभाग और साथ ही साथ तेईस नए तहसीलों का शुभारंभ कर दिया गया है, यानी कि अब ये लिस्टेड हो चुका है, वर्क करना चालू हो चुका है। अब अगर आपसे पूछा जाता है कि छत्तीसगढ़ में वर्तमान समय में अनुभागों की संख्या कितनी है, तो पहले कितना था छियानवे, अब कितना हो गया चार जुड़ गया, तो ये हो गया आपका सौ। अगर इसी तरह से तेईस नए तहसील हो गए तो पहले तहसीलों की संख्या कितनी थी एक सौ उन्यासी, अब कितनी हो गई, इसमें तेईस जुड़ गया तो लगभग यहां लगभग क्या पूरा ही होगा ना, तो दो सौ दो तहसीलों की संख्या हो गई। तहसीलों तेईस तहसीलों का नाम आप याद नहीं रखिएगा, लेकिन अनुभागों अनुभागों का नाम याद रखिएगा क्योंकि चार ही है। जैसे जगदलपुर जिले का तोकापाल एक अनुभाग हो गया। अब इसके अलावा गौरेला पेंड्रा मारवाही जिले का मारवाही, सूरजपुर जिले में भैयाथान और गरियाबंद जिले में मैनपुर अनुभाग को लॉन्च कर दिया गया है। तो इस तरह से इतने पॉइंट्स को आपको छत्तीसगढ़ Current affairs से रिलेटेड इस अनुभाग और तहसील के बारे में याद रखना होगा। इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वो है छत्तीसगढ़ के गोधन न्याय योजना को हाल ही में राष्ट्रीय एलिट्स इनोवेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। गोधन न्याय योजना को यह दूसरा राष्ट्रीय सम्मान है। पहला राष्ट्रीय सम्मान दो हज़ार इक्कीस में ही मिला, कौन सा? सिल्वर स्कॉच अवार्ड से सम्मानित किया गया था। अब इसके बारे में याद रखिए, एलिट्स आत्मनिर्भर भारत समिट में छत्तीसगढ़ शासन की महत्वाकांक्षी गोधन न्याय योजना को राष्ट्रीय स्तर पर एलिट्स इनोवेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अब कौन से कैटेगरी में अगर पूछा जाता है तो कृषि में इनोवेशन कैटेगरी में जो है वो सम्मानित किया गया है, यानी कि एग्रीकल्चर सेक्टर में बेहतर इनोवेशन के लिए सम्मानित किया गया है। गोधन योजना के बारे में हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं। कब शुरू हुआ? बीस जुलाई दो हज़ार बीस को। बीस जुलाई क्यों? क्योंकि इसी दिन हरेली त्यौहार मनाया गया था दो हज़ार बीस में। गोधन न्याय योजना के तहत सरकार जो है गौपालकों से गोबर की खरीदी करती है दो रुपए प्रति किलो के हिसाब से, और इस फिर गोबर का वर्मी कंपोस्ट खाद बनाया जाता है और इस वर्मी कंपोस्ट खाद का जो बिक्री है वो दस रुपए प्रति किलोग्राम के हिसाब से किया जाता है। इतने पॉइंट्स क्लियर हुए, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है भुवनेश्वर में आयोजित वेट लिफ्टिंग प्रतियोगिता में छत्तीसगढ़ के खिलाड़ियों का कुछ प्रदर्शन ठीक रहा है। जैसे ओडिशा के भुवनेश्वर में आयोजित जूनियर नेशनल वेट लिफ्टिंग स्पर्धा में राजधानी Raipur के भावेश सारंग ने कांस्य पदक जीता है। तो तीन मेडल जीता है, तीनों का नाम आपको याद होना चाहिए क्योंकि वनडे एग्जाम में पूछा जा सकता है। वहीं राजनांदगांव की ज्ञानेश्वरी यादव ने अपने वजन समूह में यानी कि वेट लिफ्टिंग में द्वितीय स्थान प्राप्त करके रजत पदक जीता है। और राजनांदगांव का ही जगदीश विश्वकर्मा, इन्होंने अपने वजन में तृतीय स्थान हासिल किया है और कांस्य पदक जीता है। तो ये तीनों भुवनेश्वर में आयोजित किस प्रतियोगिता में?
वेट लिफ्टिंग जूनियर प्रतियोगिता में तीनों अपने अपने कैटेगरी में मेडल जीते हैं। अगला, राज्य स्तरीय कृषि समृद्धि मेला। एग्रीकल्चर सेक्टर में अलग अलग तरीके से क्या हो सकता है, क्या नया किया जा सकता है, किस प्रकार से कंपटीशन को बढ़ाया जा सकता है, इसलिए एक समृद्धि मेला का आयोजन किया गया। कहां? तो 13 अप्रैल से 15 अप्रैल तक साइंस कॉलेज मैदान बिलासपुर में इसका आयोजन किया गया। 13 अप्रैल को यह शुरू हुआ और छत्तीसगढ़ शासन के कृषि विकास तथा जैव प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा इस तीन दिवसीय मेले का जो है आयोजन किया गया था। बस इतना इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड बस इतनी फैक्ट्स को आपको याद रखने की आवश्यकता है। अगला, जनजातीय साहित्य महोत्सव 2022 पढ़ चुके हैं, बस रिवीजन कर रहे हैं। कब से कब तक मनाया गया? 19 से 21 अप्रैल तक पंडित दीनदयाल उपाध्याय ऑडिटोरियम कहां? Raipur में अंतर्राष्ट्रीय जैव साहित्य महोत्सव का आयोजन किया गया। उद्देश्य क्या था? तो जनजातीय भाषा, संस्कृति, कला, सभ्यता के संरक्षण और संवर्धन के लिए, ताकि लोगों में जागरूकता फैलाया जा सके और इनके प्रति जो भी कार्य हो सके, बेहतर कार्य इनके भलाई के लिए उसे किया जा सके। अगला, खैरागढ़ उपचुनाव पढ़ चुके हैं, फिर से रिवाइज करवा रहा हूं। मतदान की तिथि कब थी? 12 अप्रैल 2022, याद रखिएगा। मतगणना कब हुआ? 16 अप्रैल 2022। विजेता कौन रही? तो श्रीमती यशोदा वर्मा, जो कि कांग्रेस की हैं। और अब वर्तमान समय में छत्तीसगढ़ विधानसभा में महिलाओं, महिला विधायकों की संख्या हो गई है 15। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। परसेंटेज वाइज में अगर देखोगे तो पूरे भारत में अगर हम परसेंटेज वाइज निकालें तो छत्तीसगढ़ की विधानसभा में महिलाओं की संख्या सबसे अधिक है। इसी तरह से राज्यसभा में महिलाओं की संख्या कितनी है? तीन। लोकसभा में महिलाओं की संख्या कितनी है? तीन। अब राज्यसभा की सीटें कितनी है? पांच। पांच में से तीन महिलाएं, यानी कि फिफ्टी परसेंट से भी ज्यादा महिलाओं का भागीदारी। इसके अलावा लोकसभा में अगर आप देखोगे तो ग्यारह टोटल सीटें हैं, उसमें से भी तीन महिलाएं हैं। तो इस तरह से वुमेन इंपावरमेंट के लिए भी बहुत अच्छे पॉइंट्स बनते हैं यहां पर। अगला टॉपिक है, एलोन मस्क ने हाल ही में ट्विटर को 44 अरब डॉलर में खरीद लिया है। तो यह भी एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है, बड़ा न्यूज है, देश में चर्चा का विषय बना हुआ है। तो याद रखिएगा, अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि हाल ही में ट्विटर को किसने खरीदा, तो एलोन मस्क ने खरीदा। ट्विटर के बारे में पूछा जाता है कि ट्विटर है क्या, अगर इस तरह से, तो यह एक सोशल मीडिया का साइट है जहां पर लोग अपने विचार रखते हैं, जहां पर वहां पर आप आ, मतलब अपने कमेंट्स, अपने थॉट्स, जो चीजें भी रखना चाहो आप यहाँ पर रख सकते हो। एलोन मस्क ने ट्विटर को एक निजी संगठन बनाने का फैसला किया है और मस्क की अगर हम बात करें तो वह इस मंच का मुक्त भाषण यानी कि पूरी तरह से स्वतंत्र होकर अपनी बातों को रख सके, इसे और मजबूत बनाने की कोशिश किया जाएगा एलोन मस्क के द्वारा। ठीक, एलोन मस्क क्यों मशहूर है? तो स्पेसएक्स नामक, आपको याद है कि पहला सबसे सफल निजी यानी कि एरोस्पेस की अगर हम बात करें तो एलोन मस्क की है, जिसका नाम है स्पेसएक्स। और एलोन मस्क की कंपनी स्पेसएक्स ही जो है स्टारलिंक नामक प्रोजेक्ट पर कार्य, कार्य कर रही है ताकि पूरी पूरी दुनिया को जो है एक बेहतरीन हाई स्पीड इंटरनेट वो प्रदान कर सके। कौन सा प्रोजेक्ट? स्टारलिंक प्रोजेक्ट, याद रखिएगा। टेस्ला जो कि सबसे बड़ी इलेक्ट्रिकल व्हीकल कंपनी है पूरी दुनिया में, उसके मालिक भी कौन है, सीईओ कौन है? एलोन मस्क। तो इतने पॉइंट्स को आपको याद रखना है।
अब इमैनुअल मैक्रों फिर से चुने गए हैं फ्रांस के राष्ट्रपति, दूसरा कार्यकाल ये बहुत जल्द संभालने वाले हैं। 24 अप्रैल को ये जो है फ्रांस के राष्ट्रपति के रूप में दूसरी बार मनोनीत हुए हैं और 20 वर्षों में दूसरी बार निर्वाचित होने वाले ये पहले फ्रांसीसी बन चुके हैं, यानी कि 20 वर्षों में फिर से ये अपने कार्यकाल को आगे बढ़ा रहे हैं। फ्रांस के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को आप याद रखिएगा, जैसे इसका लोकेशन कौन से सी के आसपास है, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, कहीं ना कहीं पूछा जाता है। जैसे फ्रांस की राजधानी की अगर हम बात करें तो क्या है, पेरिस। अब इसके ऊपर साइड में चले जाओगे तो यहां पर आपको अटलांटिक ओशियन मिलेगा। साउथ में अगर आप देखोगे तो इसका मेडिटेरियन सी है, और यहां पर आपको अगर इसके पड़ोसी कंट्रीज की बात करें तो स्विट्जरलैंड, इटली, ऊपर में बेल्जियम है, लग्जमबर्ग है, ऊपर में जब अटलांटिक ओशियन को पार करने के बाद वहीं पर आपका यूनाइटेड किंगडम है। तो अगर हम इसका यूरोपियन कंट्रीज की बात करें तो यह कौन से हिस्से में आता है, तो यह वेस्टर्न यूरोप में आता है। ठीक, इस बात को भी आप याद रखेंगे फ्रांस से रिलेटेड। चलिए अगला है Wisden cricket of the year 2022, यानी कि यह एक पत्रिका है जो कि बहुत मशहूर पत्रिका है। जैसे टाइम पत्रिका की अगर हम बात करते हैं तो वो भी एक बहुत पुरानी पत्रिका है जो कि स्पोर्ट्स से रिलेटेड या फिर पॉलिटिकल या फिर देश में जितने भी एक्टिविटीज होते हैं उससे रिलेटेड टाइम पत्रिका के द्वारा प्रकाशित किया जाता है। तो ये विजडन क्रिकेट जो है वो क्रिकेट से संबंधित एक बहुत ही पवित्र कहा जाता है, क्रिकेट का एक बाइबल कहा जाता है इसे, Wisden cricket of the year. तो 2022 में दो भारतीयों को इस पत्रिका में शामिल किया गया है, दो भारतीय क्रिकेटर को। पहला नाम है रोहित शर्मा और दूसरा नाम है तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह। विजडन के 2022 अंक में प्रकाशित किए गए हैं। पांच खिलाड़ियों का प्रकाशन किया गया है, जिसके अलावा न्यूजीलैंड के डेवोन कॉनवे, इंग्लैंड के तेज गेंदबाज ओली रॉबिन्स और दक्षिण अफ्रीका की महिला क्रिकेटर डेल डेन वॉन नीकर्क। ये सिर्फ याद रखिएगा कि एक महिला क्रिकेटर है जो कि दक्षिण अफ्रीका है, जिनका नाम आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा इंग्लैंड के जो रूट को वर्ष का अग्रणी क्रिकेटर यानी कि leading cricketer in the world चुना गया है इसी मैगजीन में, यानी कि इसी पत्रिका में। और दक्षिण अफ्रीका की बेटर लिजल को दुनिया के शीर्ष महिला क्रिकेटर के रूप में रखा गया और पाकिस्तान के विकेटकीपर बल्लेबाज मोहम्मद रिजवान को वर्ष का टी ट्वेंटी क्रिकेटर चुना गया है। किसमें? विजडन क्रिकेटर्स 2022 में। अगर हम विजडन की स्थापना की बात करें तो बहुत पुरानी पत्रिका है ये। 1864 में अंग्रेजी क्रिकेटर जॉन विजडन द्वारा फ्रेड लिलीवाइट की द गाइड टू क्रिकेट प्रतियोगिता के रूप में की गई थी। विजडन क्रिकेट्स एक आप कह सकते हो क्रिकेट का बाइबल, जैसे मैंने शुरू में बताया, क्रिकेट की एक संदर्भ पुस्तक है जिसे यूनाइटेड किंगडम द्वारा प्रतिवर्ष प्रकाशित किया जाता है। ये कुछ पॉइंट्स हैं जिसे आपको याद रखना होगा। पहला, ठीक बात। अब अगला, लता मंगेशकर यानी कि लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार की स्थापना की गई है इसी वर्ष, और लता मंगेशकर जी की स्मृति में इस पुरस्कार की स्थापना की गई है। और प्रथम पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ है, यह इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो प्रथम पुरस्कार प्राप्त हुआ है प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को। लता दीनानाथ पुरस्कार महान गायिका लता मंगेशकर की स्मृति में सम्मान में स्थापित किया गया है, जिनका इसी साल फरवरी 2022 में बयानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया। और इसे प्रत्येक वर्ष सिर्फ एक व्यक्ति को जिन्होंने राष्ट्र निर्माण में बहुत बड़ी भागीदारी निभाई है उन्हीं को ये दिया जाएगा। ठीक बात, चलिए आगे बढ़े। राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो 21 अप्रैल को राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस के रूप में मनाया जाता है, नेशनल सिविल सर्विसेज डे। और इस दिन एक कार्यक्रम का आयोजन किया जाता है और अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट के ऑफिसर्स को जिन्होंने बेहतर कार्य किया है उन्हें सम्मानित किया जाता है। 21 अप्रैल को ही national civil, uh, civil service day क्यों मनाया जाता है? क्योंकि इसी दिन 1947 में यानी कि 21 अप्रैल 1947 को सरदार वल्लभ भाई पटेल जो ट्रेनिंग ऑफिसर्स थे यानी कि जो सिविल सर्वेंट्स थे वो एक स्पीच दे रहे थे और उसी स्पीच में इन्होंने सिविल सेवकों को एक टैग दिया था और उस टैग का नाम था भारत का स्टील फ्रेम, जो कि ये बहुत मशहूर टैग है, कई बार यहां से क्वेश्चन में आ, पूछा भी जाता है। तो ये वाला कम से कम जो टैग है उसे याद रखिएगा, भारत का स्टील फ्रेम। और इस प्रकार का पहला समारोह कब हुआ था? तो 21 अप्रैल 2006 को इसकी शुरुआत हुई थी इस दिवस को मनाए जाने का। सरकार का नया प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार नियुक्त किया गया है, किन्हें? तो अजय कुमार सूद को कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने इन्हें सरकार का प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार जो है वो नियुक्त किया है। वैज्ञानिक सलाहकार का काम क्या होता है? तो साइंस एंड टेक के क्षेत्र में अलग-अलग सेक्टर में किस तरह से क्या किया जा सकता है, जैसे कोविड नाइनटीन के समय में सरकार को विभिन्न प्रकार का सलाह देना, इस तरह के इनका कार्य होता है। और उनके पद ग्रहण करने की तारीख से या आदेश तक तीन साल की अवधि के लिए ये प्रभावी होगा, यानी कि या तो ये तीन साल का टेन्योर कंप्लीट कर ले या सरकार जब तक चाहे इन्हें तीन साल के अंदर तक वो जो है इनके कार्यकाल को रख सकती है। और यह जो है एक प्रख्यात जीव विज्ञान के विजन राघवन का स्थान लेंगे। इनका के विजन राघवन का जो है कोविड नाइन्टीन के समय में बहुत ही बड़ा योगदान माना जाता है। सरकार को बहुत सारे मुद्दों पर जो है इन्होंने गाइड किया था। अगर हम अजय कुमार सूद की बात करें तो ये वर्तमान समय में आईआईएससी बेंगलोर में एक प्रोफेसर हैं। वह प्रधानमंत्री के विज्ञान प्रौद्योगिकी इनोवेशन सलाहकार परिषद के सदस्य भी रह चुके हैं। ठीक, पेन खराब हो गया यार।
चलिए अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है और लास्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका विश्व मलेरिया दिवस। याद रखिएगा प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? 25 अप्रैल को मनाया जाता है। क्या? विश्व मलेरिया दिवस। मलेरिया के खिलाफ लोगों में जागरूकता पैदा करने के लिए, इसे खत्म करने के लिए इस दिवस को मनाया जाता है। थीम याद रखिएगा, harness innovation of reduce the malaria disease burden and save lives. Malaria रोग के बोझ को कम करने और जीवन बचाने के लिए नवाचार का उपयोग करें, ये इसका थीम है। पहली बार कब मनाया गया इस बात को भी याद रखिएगा। जैसे 1902 में ना मलेरिया के जो भी पैरासाइट्स हैं, प्लास्मोडियम के जीवन चक्र की खोज के लिए चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। किसे? ब्रिटिश फिजिशियन है रोनाल्ड रॉस को दिया गया था। और इन्हीं के याद में प्रत्येक वर्ष जो है विश्व मलेरिया दिवस मनाया जाता है। और मलेरिया कैसे होता है? तो मादा एनोफिलीज मच्छर के काटने से जो है वो मलेरिया होता है। इसी से प्लास्मोडियम पैरासाइट्स जो है वो विकसित होते हैं और यही कारण है कि मलेरिया होता है। इसके अलावा जब मैं लेक्चर ले रहा था तो उसमें बताया था कि मलेरिया रोग जो है वो किस वजह से होता है, और इसके साथ ये भी बताया था कि दुनिया का पहला मलेरिया का वैक्सीन जो विकसित किया गया है उसका नाम क्या है। आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब इसके अलावा एक प्रोजेक्ट है वर्ल्ड आ, किसका, डब्ल्यू एच ओ का, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का, ई टू जीरो टू फाइव। ये अगर पूछा जाता है कि किससे संबंधित है तो ये भी मलेरिया से संबंधित है। ठीक है, तो चलिए आज के इस रिवीजन सेशन में फिलहाल इतना ही। Thank you, thank you very much. मिलेंगे एक और नए वीडियो के साथ में, तब तक आप अपना तैयारी जारी रखें।